हेलो दोस्तों, Trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज इस video में हम बात करने वाले हैं कोल इंडिया के बारे में। कोल इंडिया के तरफ से एक बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है, तो चलिए डिटेल्स में जानेंगे इस न्यूज़ के बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हमेशा प्रेस करके रखिए और video को एक लाइक भी कर दीजिए। मैं आपका भाई आपके लिए ऐसी video लाते रहूँगा। तो चलिए अब डिटेल्स में जानते हैं ये ये जो न्यूज़ निकल कर आया है उसके बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले आज के ट्रेडिंग सेशन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों आज है 2 अगस्त 2021 और आज कोल इंडिया का शेयर प्राइस एक सौ चौवालीस रुपये तीस पैसे पे ओपन हुआ था और लो बनाया था एक सौ तिरालीस रुपये दस पैसे का और हाई बनाया था एक सौ चौवालीस रुपये नब्बे पैसे का। फाइनली एक सौ तिरालीस रुपये साठ पैसे पे क्लोजिंग हुई थी और जीरो दशमलव दो एक परसेंट की इंटरडे में हमें ग्रोथ देखने को मिली थी। तो दोस्तों कोल इंडिया ने जो फ्यूल सप्लाई करते हैं पावर सेक्टर में, उसमें बहुत बड़ी ग्रोथ हमें देखने को मिली है। तो चलिए ये न्यूज़ डिटेल्स में जानते हैं दोस्तों।
कोल इंडिया लिमिटेड सीआईएल ने सोमवार को कहा कि उसने अप्रैल जुलाई की अवधि के दौरान बिजली क्षेत्र को ईंधन आपूर्ति में तीस दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि के साथ एक सौ छियासठ दशमलव तीन मिलियन टन की वृद्धि दर्ज की है। कंपनी द्वारा ईंधन की आपूर्ति एक साल पहले की अवधि में एक सौ सत्ताईस दशमलव दो मिलियन टन थी। सीआईएल ने एक बयान में कहा, कंपनी ने अप्रैल जुलाई इक्कीस के दौरान बिजली क्षेत्र में आपूर्ति में तीस दशमलव सात प्रतिशत की मजबूत वृद्धि दर्ज की, जिसमें एक साल पहले की समान अवधि में उनतालीस मिलियन टन एमटी की वृद्धि हुई। देश की बिजली की खपत धीरे धीरे पूर्व महामारी के स्तर की ओर बढ़ रही है। अप्रैल जुलाई की अवधि में कोयले से चलने वाले संयंत्रों का उठाव तेजी से बढ़कर एक सौ छियासठ दशमलव तीन मीट्रिक टन हो गया। एक साल पहले इसी अवधि में तैंतीस दशमलव तीन मीट्रिक टन की तुलना में जुलाई के लिए बिजली क्षेत्र में उठाव उनतालीस मीट्रिक टन था। सीआईएल ने छियालीस साल पहले कंपनी की स्थापना के बाद से किसी भी वर्ष जुलाई के लिए अब तक का सबसे अधिक कोयला उठाव, उत्पादन और ओवरबर्डन रिमूवल ओबीआर हासिल किया, जिसमें क्रमशः सोलह दशमलव सात प्रतिशत, चौदह दशमलव एक प्रतिशत और तीन दशमलव छह प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। चालू वित्त वर्ष।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको न्यूज़ के बारे में डिटेल्स में बता दिया। अब हमारा जो इन्वेस्टमेंट के लिए जो चेक लिस्ट है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पे चेक लिस्ट की बात करूँ तो अभी इसका जो इंट्रिंसिक वैल्यू है करेंट वैल्यू से कम है, तो बहुत अच्छे प्राइस में अभी आपको मिल रहा है। एफडी से अच्छा रिटर्न भी है, डिविडेंड भी देती है कंपनी अच्छा खासा, एंट्री पॉइंट भी सही है, कोई ओवरबॉट जोन नहीं है, कोई रेड फ्लैग भी नहीं है दोस्तों। और नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ में डिफ़ॉल्ट होने की कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है, क्वालिटी चेक में भी अच्छा है, ग्रोथ स्कोर थोड़ा सा यहाँ पे डेटा अवेलेबल नहीं है हमारे पास, और बहत्तर परसेंट एनालिस्ट इसे बाई के लिए कह रहे हैं। तो यहाँ पे आपको अपना अपना research लगाना है, तब किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करें, सिर्फ video देखकर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ। video लाइक करके जाना यार, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.